अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम लोग करेंगे बच्चों एक new chapter start, unit number seven, geometry. So geometry start करने के लिए सबसे पहले तो आप सबके पास एक ज्योमेट्री बॉक्स होना चाहिए, जिसे हम कहते हैं मैथमेटिकल इंस्ट्रूमेंट बॉक्स। डक्स का ले लें या जो भी आपको अवेलेबल है आपके बहुत करीब के बुक शॉप पे, आप वो ले लें। तो उसके अंदर बेसिक चीज़ें होती हैं जिससे हम लोग अपनी ज्योमेट्री कर सकते हैं। सबसे पहले रूलर, एक ये आपके पास होता है और एक ये होता है। ये दो चीज़ें होती हैं। हर चीज़ का जो भी आपकी मैथमेटिकल ज्योमेट्री बॉक्स में चीज़ें होती हैं उन सब का कोई ना कोई नाम होता है। सो, हम इनका पहले नाम पढ़ देख लेते हैं। सिंपल रूलर, ये जो आपके पास एक चीज़ है ये इस तरह खुलती है, इसे हम कहते हैं डिवाइडर। और इसका क्या काम है? इसका काम लेंथ को मेज़र करने में ये हमारी हेल्प करता है। हम रूलर से भी मेज़र कर सकते हैं और हम इन पॉइंट्स की मदद से रूलर के ऊपर रख के भी हम लोग किसी भी लेंथ को मेज़र कर सकते हैं। सो, इसको हम कहेंगे divider. This is compass and compass is used in drawing angles, arc, circle, इसको हम वहाँ पे यूज़ करते हैं। इसे हम कहते हैं प्रोटेक्टर या सादा ज़ुबान में डी, बिकॉज़ इसकी शक्ल डी की तरह की है। और हमारे पास दो इस तरह के ट्रायंगल हैं और इन्हें हम कहते हैं सेट स्क्वायर्स। ठीक है, ये सेट स्क्वायर्स किस लिए काम आते हैं? पैरेलल लाइंस या परपेंडिकुलर लाइंस ड्रॉ करने के लिए। So set squares, ruler, divider, compass, protractor and pencil. ठीक है, सो uh, मैंने आप uh, हम एक्सरसाइज स्टार्ट करेंगे, लेकिन uh, मैंने आपको साथ एक और भी लिंक दिया हुआ है बच्चों। आपने उस लिंक को बहुत अच्छी तरह से uh, सुनना है और समझना है। उस लिंक में आपको what is point, line, line segment क्या होता है, या हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल लाइंस क्या होती हैं, पैरेलल लाइंस, इन सब के बारे में बहुत ही एक्सप्लेन किया हुआ है अच्छे तरीके से। सो आपने उनको उस लिंक को बहुत अच्छे से समझना है। तो हम स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज सेवन ए से, और सेवन ए में जो आज हम लोगों ने काम करना है वो बहुत ही सिंपल है।
क्वेश्चन नंबर फोर करने लगे हैं हम पेज नंबर वन सिक्सटी पे। क्वेश्चन फोर है हमारी, हमारा measure the length of the following lines with the help of a ruler and divider. वो कह रहे हैं कि आपने इन लाइंस को मेजर करना है रूलर से, डिवाइडर से। आप खाली रूलर से भी कर सकते हैं और with the help of ruler and divider दोनों से कर सकते हैं। मैं आपको दोनों से इसका तरीका बता देती हूँ। जब हम लोगों ने खाली रूलर से मेजर करना है तो हमने क्या करना है, जो सेंटीमीटर हमारे स्केल के ऊपर एक तरफ सेंटीमीटर होता है, एक तरफ इंचेस होते हैं। ये जो उन्होंने हमें ये लाइन सेगमेंट दी हुई है, ठीक है, आपको उस वीडियो में बहुत ही अच्छे तरीके से वो डिफरेंस बताएंगे कि लाइन और लाइन सेगमेंट में क्या फ़र्क होता है, ठीक है। अब हमने क्या करना है कि हमें ये जो भी उन्होंने लाइन सेगमेंट दी हुई है, हमने इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक अपने रूलर को रखना है, ठीक। और फिर हमने देखना है कि इसकी कितनी मेजरमेंट है। ये देखें, मैं आपको जूम करके बताती हूँ। ये देखें, मैंने इधर रखा और फिर इधर रखा, तो हमारे पास इसकी क्या लेंथ आ रही है, फोर सेंटीमीटर, ठीक है। और डिवाइडर से हम इसको कैसे करेंगे, यहाँ पे मैं इसका एक पॉइंट रखूंगी, सॉरी, और दूसरा पॉइंट मैं रखूंगी यहाँ पे, ये देखें, ठीक है। अब ये जितना मेरा कंपास खुला है इसको मैं अपने रूलर के ऊपर ज़ीरो से स्टार्ट कर दूंगी और फिर देखूंगी कि ये कहाँ तक आ रहा है। तो ये देखें, ये भी फोर तक आ रहा है। अगर आप इधर देखें फोर तक, ठीक है। तो इसको आप डिवाइडर की हेल्प से हम ऐसे कर सकते हैं कि जितनी लाइन है हम उतना डिवाइडर खोलें और फिर उसको हम ज़ीरो से स्टार्ट करके देखें कि वो उसका सेकंड एंड कहाँ पे आ रहा है, तो उतनी मेजरमेंट होगी। तो अब ये वाली लेंथ कितने की थी, फोर सेंटीमीटर। तो ये हमारी लाइन सेगमेंट कितने सेंटीमीटर की है, फोर सेंटीमीटर, ठीक है। इसी तरह अब हम अगर इसको देखें, थोड़ा सा इसको आप खोलें, ये अब हम इसको देखेंगे रूलर पे रख के कि ये कितने सेंटीमीटर की है। So it is four point two centimetre. तो हम इधर लिख देंगे फोर पॉइंट टू सेंटीमीटर, ठीक है। सो इसी तरह आप लोगों ने पार्ट बी और पार्ट डी को मेजर करना है और इधर इनकी लेंथ बतानी है कि वो कितनी है।
नेक्स्ट है हमारा question draw straight lines of the following length using a ruler and divider. उन्होंने आपको नीचे कुछ लेंथ दी हुई है four centimetre eight centimetre ten six nine seven. तो वो कह रहे हैं कि आपने रूलर और डिवाइडर की मदद से इनको ड्रॉ करना है। तो हाँ आप इनको ड्रॉ भी कर अपनी नोट कॉपीज पर ड्रॉ करेंगे। अब जैसे हमें उन्होंने फोर सेंटीमीटर दी हुई है तो हम क्या करेंगे? रूलर से कैसे लाइन लगाएँगे? वैसे तो आप सबको आती ही है। ज़ीरो से स्टार्ट करेंगे और कहाँ तक लेके जाएँगे? फोर तक। ये फोर है और यहाँ तक। ज़ीरो से फोर तक ये आपकी क्या हो गई? लाइन सेगमेंट। तो हम क्या लिखेंगे? फोर सेंटीमीटर। इसी तरह अब हमने एट सेंटीमीटर की लगानी है तो ज़ीरो से लेके एट तक लगा लेंगे। ठीक है? तो ये हमारी क्या हो गई? एट सेंटीमीटर की लाइन। अब उन्होंने आपको कहा है कि आपने रूलर और डिवाइडर की हेल्प से करनी है तो उससे भी आप ऐसे ही कर सकते हैं कि अब आपने फॉर एग्जांपल टेन सेंटीमीटर की लगानी है तो ज़ीरो से लेके पहले हम टेन तक इसको ओपन करेंगे। ये ज़ीरो एंड तो ये, ठीक है। अब आप इधर और इधर इसको ऐसे इनके डॉट्स लग जाएँगे ताकि आपको एक पॉइंट का पता लग जाए कि आपने इधर लाइन लगानी है। सो ज़ीरो से ये टेन सेंटीमीटर, ठीक है। सो आप इसको सिंपल स्केल से भी लगा सकते हैं और आप डिवाइडर से भी लगा सकते हैं, ठीक है। सो पार्ट डी ई आप खुद करें। तो बच्चों आज हम लोगों ने जो लाइन सेगमेंट ड्रॉ करना सीखी है कि how to draw a line segment, और क्वेश्चन फोर आप बुक पे ही करें एंड क्वेश्चन नंबर फाइव जो है, जो हमने लाइन सेगमेंट ड्रॉ करनी है वो आप अपने नोट कॉपी पे बहुत ही नीटली ड्रॉ करें। Thank you.